आप सबको जय मसीह की। परमेश्वर का धन्यवाद करते हैं आज की सुंदर शाम के लिए और मैं आशा करती हूँ आप एक्साइटेड हैं संगति को करने के लिए। आइए मिलकर हम एक गवाही सुनेंगे, उसके बाद हम वचन और प्रार्थना में जाएँगे। आप सब हमारे साथ में बने रहिए।
सबको जय मसीह की। मैं रांची झारखंड से बोल रही हूँ। मेरा गवाही है कि मेरे दोनों आँखों में पिछले कुछ दिनों से ईचिंग की प्रॉब्लम थी, तो मैंने ब्रदर पीके और अमृता सिस्टर की मिनिस्ट्री में प्रेयर रिक्वेस्ट भेजा और उनकी प्रार्थना के द्वारा मुझे चंगाई मिली है। इसके लिए मैं ब्रदर पीके, अमृता सिस्टर और उनकी पूरी टीम का बहुत बहुत धन्यवाद करती हूँ। प्रभु उनको इसी तरह से आगे बढ़ाते रहे। जय मसीह की।
प्रेज the Lord. दोस्तों, हम आपका स्वागत करते हैं आज rat ki prarthna में, और आज मैं आपसे बात करना चाहता हूं कि प्रभु आपको अधिकारी बनाएगा, क्योंकि परमेश्वर भला है और उसके पास आपके लिए बेहतर योजनाएं हैं, अच्छी योजनाएं हैं, उत्तम योजनाएं हैं, और वो उन उत्तम योजनाओं को आपके जीवन में पूरा करेगा और आपको उच्च पदों पर नियुक्त करेगा, आपको ऊंचाइयों पर लेके जाएगा, आपको सफल करेगा, आपको प्रतिष्ठित करेगा, आपको अधिकारी करेगा। हम लोग देखते हैं बहुत बार जब लोग जीवन में संघर्ष कर रहे होते हैं या फिर जब उन्हें उनकी प्रार्थना का उत्तर नहीं मिलता है, तो वे लोग कहते हैं कि क्यों आखिर हमारे जीवन में ऐसा हो रहा है, क्यों परमेश्वर हमारी प्रार्थना का उत्तर नहीं दे रहा, क्यों इतना लंबा समय ले रहा है, या फिर क्यों हम जल्दी से अपने गोल को अचीव नहीं कर पा रहे, क्यों हमारे जीवन में जल्दी से काम नहीं हो रहा, क्यों आखिर डिले हो रहा है, क्यों ऐसा लंबा समय लग रहा है। और वो परमेश्वर पर भी कुड़कुड़ाने लगते हैं। परंतु दोस्तों, आज शाम में मैं आपको उत्साहित करूंगा कि यदि आप प्रभु पर भरोसा करते हैं, यदि आप उसके पीछे चलते हैं, तो वह आपके लिए हर बात में भलाई को उत्पन्न करेगा। यदि डिले हो रहा है तो उसके पीछे भी कारण है। यदि प्रार्थना का उत्तर अभी नहीं आ रहा है तो उसके पीछे भी कारण है। यदि आप अपने सफलता तक अभी नहीं पहुंच पा रहे हैं तो उसका भी एक कारण है। ऐसे ही कुछ भी आपके जीवन में नहीं होता, क्योंकि आप प्रभु पर भरोसा करते हैं और उसके पीछे चलते हैं, और उसके बावजूद यदि आपके जीवन में ऐसा हो रहा है तो इसका मतलब समझ लीजिए कि परमेश्वर के पास आपके लिए उत्तम योजना है, और वो अपनी योजना को जब आपके जीवन में पूरा करेगा तो आप इन दिनों को भूल जाएंगे, क्योंकि वो इतने आशीषित दिन होंगे, इतने अच्छे दिन होंगे कि आपको ये पुराने दिन याद भी नहीं रहेंगे। हम लोग देखते हैं आमोस की किताब उसका दो अध्याय और दस पद में, यहां पर परमेश्वर का वचन अपने लोगों से कुछ बातचीत करता है। हम लोग पढ़ेंगे। यदि आपके पास बाइबल है तो आप मेरे साथ में अपनी बाइबल को निकाल लीजिए और खोल लीजिए दो अध्याय और दस पद, जहां पर कुछ इस प्रकार से लिखा है।
मैं तुमको मिस्र देश से निकाल लाया और जंगल में चालीस वर्ष तक लिए फिरता रहा कि तुम एमोरियों के देश के अधिकारी हो जाओ। आमीन।
दोस्तों, यहां पर परमेश्वर का वचन कुछ इस प्रकार से कहता है कि मैं तुम्हें, कौन? परमेश्वर, सर्वशक्तिमान परमेश्वर, वो अपने लोगों से कह रहा है कि मैं तुम्हें मिस्र देश से छुड़ा कर लेके आया। मिस्र देश में वो कैसे थे? बंधुआई में थे, गुलामी में थे, स्ट्रगल का जीवन था, परेशानियों का जीवन था, समस्याओं का जीवन था। वहां से परमेश्वर उन्हें छुड़ाकर, उन्हें उस बंधुआई से छुड़ा करके, जैसे परमेश्वर ने आपको छुड़ाया है, आप भी एक समय बंधनों में थे, आप भी एक समय बीमारियों में थे, आप भी एक समय परेशान थे, आप भी एक समय संघर्ष कर रहे थे अपने जीवन में, लेकिन परमेश्वर ने आपको उस मिस्र देश से, उस बंधुआई से, उस गुलामी से, उस दुष्ट के गुलामी में से बाहर निकाला। किसने? परमेश्वर ने आपको निकाला है। और परमेश्वर का वचन कहता है कि मैंने तुम्हें वहां से निकाला और 40 सालों तक जंगल में इसलिए फिराता रहा। 40 सालों तक वे लोग जंगल में घूमते रहे। और हम लोग कहते हैं, या फिर बाइबल भी इस बात को कहती है कि वो जो कुड़कुड़ाते थे उसके कारण, उनके अविश्वास के कारण वे लोग घूमते रहे। लेकिन एक और बात है जो आज यहां पर लिखी हुई है इस वचन में। परमेश्वर का वचन कहता है कि मैं इसलिए तुम्हें फिराता रहा ताकि तुम्हें इन अन्य देशों का अधिकारी बनाऊं। इसलिए मैंने तुम्हें 40 सालों तक इस देश में लेके गया, मैंने तुम्हें लीड किया, मैंने तुम्हारी अगुवाई की, मैंने तुम्हारी जरूरतों को पूरा किया, मैंने तुम्हारे लिए सब कुछ प्रबंध किया और इसलिए तुम्हें इस 40 सालों तक घुमाया। न केवल इसलिए क्योंकि इजरायली गलती कर रहे थे, लेकिन नहीं, इसलिए भी क्योंकि परमेश्वर के पास उनके लिए योजना थी, परमेश्वर के पास उनके लिए बेहतर योजना थी। इसलिए परमेश्वर उन्हें 40 सालों तक उस जंगल में लिए फिरता रहा ताकि वे लोग उन एमोरी देशों के अधिकारी हो जाएं, न केवल कनान देश के, बल्कि इन अन्य देशों के, जितने देश उनके रास्ते में आए उन सब के वो अधिकारी बन गए। परमेश्वर ने इसलिए उन्हें 40 सालों तक घुमाया ताकि वे लोग इन देशों के भी अधिकारी हो जाएं, न केवल कनान देश के, जहां परमेश्वर ने ले जाना था, चाहता था, वो तो उनका लक्ष्य था, वो तो उनकी डेस्टिनेशन थी। लेकिन जिस रास्ते से होकर वो जा रहे हैं वहां के भी सारे देशों को वो जीतते चले गए, वहां के भी वो अधिकारी होते चले गए। दोस्तों, आज शाम को मैं आपको उत्साहित करूंगा, ये स्ट्रगल इसलिए नहीं कि आपको पीछे धकेल दे, आपकी हानि कर दे, नहीं, इसलिए ताकि आपको अधिकारी बना। ये लंबा समय इसलिए नहीं है कि परमेश्वर आपकी तरफ नहीं देख रहा, ये आपकी प्रार्थना को नहीं सुन रहा। ये लंबा समय इसलिए है, आपकी तैयारी का समय है, ताकि आप अधिकारी बने, ताकि आप इस समय में भी उन देशों को अपने अधिकार में करें।
उन चीजों को अपने अधिकार में कर। इसलिए ये ना सोचे कि इतना लंबा समय क्यों प्रभु, क्यों मेरे जीवन में ऐसा कर रहा। नहीं, इसके पीछे भलाई है। यदि आप विश्वास में हैं तो इसके पीछे भलाई है। आपके लिए भलाई उत्पन्न होगी। परमेश्वर आपके लिए हर एक बात में भलाई को उत्पन्न करेगा यदि आप उस पर भरोसा रखते हैं। एक समय मेरे जीवन में भी ऐसा था जब मैं प्रभु की सेवा के लिए निकला और बहुत अच्छी सेवा चल रही थी, लेकिन अचानक जीवन में एक फॉल डाउन शुरू हुआ और उस समय हम लोग परेशान कि प्रभु क्यों आखिर हमारे जीवन में ऐसा रहा, क्यों मुझे ये मौका नहीं मिल रहा कि हम सुसमाचार प्रचार करें, क्यों ऐसा मौका नहीं हमारे पास है, क्यों हम सेवा नहीं कर पा रहे इन दिनों में। और काफी लंबा समय, एक दो साल का समय बिना किसी सेवा के, लेकिन इन दिनों में परमेश्वर ने मुझे तैयार किया, बाइबल को पढ़ने के लिए उत्साहित किया, वचनों को लिखने के लिए, मैसेज बनाने के लिए, सरमन्स को तैयार करने के लिए इस्तेमाल किया। स्ट्रगल के सालों में परमेश्वर ने मुझे तैयार किया आज के दिन के लिए, ताकि जब परमेश्वर मुझे खड़ा करे तो मेरे पास बोलने के लिए बहुतायत हो, मेरे पास बोलने के लिए मैं पहले से ही उन्हें तैयार कर रखा हूं। आज जो मैं आपको बोलता हूं ये मैंने तीन साल पहले, चार साल पहले तैयार किए हुए मैसेज में आपको बता, क्योंकि परमेश्वर ने उस समय मुझसे बात की थी, परमेश्वर ने उस समय मुझे तैयार किया था। उस स्ट्रगल के समय में, उस टफ टाइम में, उस कठिन समय में परमेश्वर ने मुझसे बातचीत की, मुझे तैयार किया, मुझे तैयार किया, मुझसे कहा कि तू मैसेज तैयार कर, तू सरमन तैयार कर, बाइबल को पढ़, उन्हें लिख, और वही मैंने किया और आज मैं उसका फल काट रहा हूं, आज मैं उसे प्रचार कर रहा हूं। तो ये लंबा समय आपके जीवन में इसलिए नहीं कि आप नष्ट हो जाएं, आपकी हानि हो जाए, आपका नुकसान हो जाए, नहीं, बल्कि ये लंबा समय इसलिए है ताकि आप तैयार हो जाएं, आप प्रिपेयर हो जाएं, आप जो आगे आपके जीवन में परमेश्वर आपको देने पर है उसके लिए तैयार हो जाएं, उसको अधिकार में करने के योग्य आप हो जाएं। और मैं यूं कहूंगा कि आप इस समय से ही उसको अपने अधिकार में करना सीख लें, अपने अधिकार में कर लें। परमेश्वर की योजना है इजरायलियों के लिए कि इसलिए मैं 40 साल तक तुम्हें घुमाता रहा ताकि तुम एमोरी देशों के अधिकारी भी हो जाओ, न केवल कनान के देश का अधिकारी बल्कि इन अन्य देशों के भी अधिकारी तुम हो जाओ। यही आज शाम में मैं आपको कहूंगा, इसीलिए परमेश्वर आपके जीवन में हो सकता है डिले कर रहा है, लेट कर रहा है, क्योंकि परमेश्वर चाहता है कि तुम और भी देशों के अधिकारी हो जाओ, न केवल स्वर्ग का बल्कि इस संसार में भी हर एक चीज पर आप अधिकार रखें। सो प्रभु आपको इस वचन के द्वारा बहुत से आशीष दे। आमीन।
हमारे channel Hindi Bible message and prayer centre को सब्सक्राइब करें। हम आपके लिए प्रार्थना करेंगे।
सो आइए मेरे साथ मिलकर विश्वास वचन की घोषणा करें, मेरे साथ मिलकर कहें, परमेश्वर मुझे बढ़ाएगा, परमेश्वर मुझे आशीष देगा, वो मेरे नाम को महान करेगा और मैं दूसरों के लिए आशीष का कारण होऊँगा। आमीन। आइए मिलकर प्रार्थना करें। धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद करते हैं पिता, पुत्र, पवित्र आत्मा, हम आपका आदर और सम्मान करते हैं पिता। इस सुंदर सी शाम में प्रभु हम आपके नाम की जय जयकार, तारीफ और प्रशंसा करते हैं, क्योंकि इस तारीफ, जय जयकार और आदर के योग्य मेरे पवित्र पिता आप हैं मेरे प्रभु जी। धन्यवाद करते हैं आपकी प्रेजेंस हमारे साथ में है। धन्यवाद आपका पवित्र आत्मा जो सहायक के रूप में आपने हमें दिया है, वो हमारी सहायता और मदद करने के लिए हमारे साथ में है। प्रभु धन्यवाद करते हैं कि आप हमारी प्रार्थनाओं को सुनकर उसका उत्तर हमेशा देते हैं। आप बहुत भले और अच्छे पिता हैं, आप हमसे प्यार करते हैं और आपने हम सब की वैल्यू को बढ़ाया है परमेश्वर, क्योंकि आपने हमें अपना बेटा और बेटी बनाया है। प्रभु आपने एक सुंदर आइडेंटिटी हमारी दी है प्रभु, इस आइडेंटिटी के लिए प्रभु हम आपका धन्यवाद करते हैं। और आज जितने भी भाई बहन हमारे साथ में आज शाम की प्रार्थना में शामिल हैं पिता, उनके लाइफ में, उनकी फैमिली में, उनके बच्चों की लाइफ में और जिनके लिए वो प्रार्थना कर रहे हैं उनके जीवन में आज की शाम में प्रभु तेरा आश्चर्य कर्म, तेरे कार्य, तेरा छुटकारा, तेरी चंगाई होने पाए प्रभु जी। मैं धन्यवाद करती हूँ बहुत से लोग प्रभु इस समय प्रभु अपने हृदय में प्रभु दुखी हैं, बहुत से लोग बर्डन महसूस कर रहे हैं प्रभु, बहुत से लोग प्रभु इस समय बहुत ज्यादा डिस्टर्ब हैं प्रभु। यीशु मसीह तेरी शांति इनके जीवन में आए और वो सारी बातें इन्हें छोड़कर चली जाएँ प्रभु। इस समय वो रिलैक्स होने पाए प्रभु, इस समय प्रभु वो तेरे आनंद को महसूस करे, तेरी शांति को महसूस करे प्रभु, और इस बात को जानने पाए प्रभु कि तू इनके साथ में प्रभु। हर एक जन प्रभु तेरी प्रेजेंस को महसूस करे, हर एक जन को पिता आपके होली स्पिरिट के कंट्रोल में रखते हैं प्रभु। हर एक डाइवर्ट करने वाली बातों को, भटकाने वाले विचारों को, जो सोच रहे हैं, जो विचार कर रहे हैं, उन बातों को हम इसी वक्त यीशु के नाम से दूर करते हैं। आज्ञा देते हैं उन बातों को, जाओ इनको छोड़कर यीशु के नाम से प्रभु। दुष्ट के हर एक कार्य को यीशु के नाम से हम नष्ट करते हैं पिता। आज की सुंदर शाम में मेरे प्रभु सुंदर वचन के लिए धन्यवाद करते हैं प्रभु। हम तेरे वचन का आदर करते हैं और प्रभु हम सबको आपने रिसेप्टेड हार्ट दिया है परमेश्वर, रिसीव करने वाला हार्ट दिया प्रभु। आज प्रभु जब आपके लोगों ने प्रभु अपने कानों से आपके सुंदर अद्भुत वचन को सुना है तो प्रभु अपने हृदय रूपी भूमि पर प्रभु उसे वो ग्रहण करके प्रभु एक बहुत अच्छा फल प्रभु उसका देख सके मेरे खुदावंद। सच में मेरे प्रभु, जिस प्रकार प्रभु आप मिस्र देश से प्रभु इजराइलियों को निकालकर 40 वर्ष तक उस जंगल में आप उन्हें लिए फिरे और परमेश्वर इसलिए कि आप उन एमोरियों के देश को उनके अधिकार में कर दें। मैं प्रार्थना करती हूँ प्यारे परमेश्वर पिता, आपके पास हमारे लिए बहुत गुड प्लान है, एक ऑसम प्लान प्रभु आपका हम सबके लिए प्रभु। और मैं प्रार्थना करती हूँ आज जितने निराश हैं, जो अपने लक्ष्य तक नहीं पहुँचे हैं प्रभु, जिन जो अपनी लाइफ में सफलता अभी तक नहीं देखा है, वो अपनी लाइफ में कुछ भी नहीं कर पाए और बहुत सारी प्रॉब्लम्स, स्ट्रगल और बहुत सारी समस्याओं का सामना प्रभु अपने जीवन के हर एक क्षेत्र में कर रहे हैं। मैं दुआ करती हूँ परमेश्वर, जिस प्रकार आपने इजरायलियों को निकाला एक योजना के तहत परमेश्वर, 40 वर्ष तक जंगल में रखा ताकि वो अधिकार रखे उन अन्य देशों पर भी, उसी प्रकार परमेश्वर प्रभु मैं प्रार्थना करती हूँ प्रभु कि ये प्रभु आपके बेटे बेटियों का ट्रेनिंग टाइम है प्रभु, इस ट्रेनिंग टाइम में प्रभु तेरे लोग परफेक्ट होने पाए, तेरे करीबी में आने पाए प्रभु, तेरी योजनाओं को समझने पाए, आपका प्लान उनके लाइफ के लिए क्या है उस प्लान को जानकर प्रभु तेरे पीछे चल सके। एंड होली स्पिरिट आपसे प्रार्थना है कि आप इन्हें गाइड करें प्रभु, कोई भी प्रभु आपके उस प्लान से, आपकी उन बातों से प्रभु डाइवर्ट ना होने पाए, कोई निराश ना होने पाए, कोई प्रभु अपने विश्वास में कमजोर ना होने पाए। वरन पिता प्रभु जब प्रभु आप इन्हें ट्रेन कर रहे हैं प्रभु कुछ अद्भुत करने के लिए, कुछ बड़ा इन्हें देने के लिए प्रभु, जिस प्रकार इजरायलियों को अन्य देश भी देने के लिए प्रभु तूने कहा कि उनका भी मैं तुम्हें अधिकारी बनाऊँगा, उसी प्रकार परमेश्वर पिता मैं प्रार्थना करती हूँ प्रभु कि आप इन्हें हायर एंड हायर पोस्ट के अधिकारी बनाए परमेश्वर पिता प्रभु, हर एक परिस्थितियों पर आप इन्हें अधिकारी बनाए परमेश्वर प्रभु। मेरे खुदावंद आज प्रभु ये अपने जीवन में असफल है, परंतु पिता आने वाले समय में प्रभु ये अपने जीवन के हर एक क्षेत्र में प्रभु सफलता को देखने पाए, ऐसी दुआ हम करते हैं। जब ये निराश और, अ, प्र-, प्रभु डिप्रेस है, होने दीजिए प्रभु, इस निराशा में, इस डिप्रेशन में भी प्रभु वो तेरा दामन पकड़ने पाए पिता, और प्रभु आगे बढ़कर प्रभु जी सफलता को और प्रभु यीशु मसीह बहुत से लोगों के लिए आशा का कारण बनने पाए पिता परमेश्वर। आज जितने भी लोग प्रभु अपने जीवन में कुछ भी नहीं कर पाए प्रभु, एक समय वो रुक से गए परमेश्वर, मैं दुआ करती हूँ आप उन्हें उत्साहित करें प्रभु, और आप उन्हें आगे बढ़ने के लिए, आ, कार्य करने के लिए प्रभु, लाइफ में कुछ अचीव करने के लिए आपका वचन उन्हें उत्साहित करने पाए प्रभु, आप उन्हें ट्रेन करें प्रभु, आप उन्हें गाइड करें प्रभु, आप उन्हें मार्गदर्शन करें। और आज जितने लोग प्रभु अपने वे से डाइवर्ट है, मैं प्रार्थना करती हूँ प्रभु एक राइट वे परमेश्वर आप उन्हें दें और उसमें चलकर प्रभु वो अपने गोल को अचीव कर सके, अपने लक्ष्य तक पहुँच पाए, और प्रभु अपने जीवन के हर एक क्षेत्र में ये भाई बहन, इनके बच्चे, परिवार के लोग परमेश्वर हर एक जन प्रभु ऊँचे पदों पर नियुक्त हों, आशीषित हों, और हर एक जन प्रभु अपने जीवन में भली वस्तुओं से तृप्त होने पाए पिता। ऐसी प्रार्थना, ऐसी विनती हम करते हैं। इस समय प्रभु बहुत से लोग परमेश्वर पिता प्रभु इस बात के लिए निराश है परमेश्वर कि उनके पास कोई जॉब नहीं और उनके साथ के लोग आगे बढ़ चुके हैं, परंतु पिता मैं प्रार्थना करती हूँ कि आपके पास इनके लिए बेस्ट प्लान है, बेस्ट योजना है। उस बेस्ट योजना के तहत प्रभु ये अपने जीवन में आपके आशीषों को रिसीव करने पाए। आज जितने लोग प्रभु बीमारी की हालत में रहकर परमेश्वर पिता उनका समय खराब हो रहा है, परमेश्वर प्रभु मैं दुआ करती हूँ शारीरिक रूप से प्रभु हर एक दुर्बलता इन्हें छोड़कर चली जाए। हम आज्ञा देते हैं हर एक दुर्बलता इन भाई बहनों के शरीर से, बच्चों के शरीर से, बुजुर्गों के शरीर से निकल कर जाओ इसी वक्त। हर एक रोग को हम आज्ञा देते हैं जो इनके शरीरों में है, कहते हैं हर एक बीमारी जाओ यीशु के नाम से, हर एक दर्द तकलीफ जाओ यीशु के नाम से, स्किन प्रॉब्लम जाओ यीशु के नाम से, सर के बालों से लेकर पैर के नाखूनों तक प्रभु हड्डियां, मांसपेशियां, नसें, अंदरूनी अंग, बाहरी अंग, सेंस ऑर्गन्स यीशु के नाम से हील होने पाए। हर प्रकार का पैनिक अटैक यीशु के नाम से दूर होने पाए। तेरा वचन कहता है मैं आप तेरा इलाज करके तेरे घावों को चंगा करूंगा। परमेश्वर धन्यवाद। आज जितने लोग प्रभु एक्सीडेंट हुआ है, चोट आई है, घाव बन गए प्रभु यीशु मसीह आप इलाज करके इन्हें चंगा करें। परमेश्वर आप चंगा करने वाले यहोवा राफा है प्रभु, धन्यवाद करते हैं। आज की रात में परमेश्वर मीठी नींद आप अपने लोगों को दे, बुरे सपने, नींद ना आने की समस्या, जो रात भर प्रभु बहुत ज्यादा चिंतित होते हैं, व्याकुल होते हैं, उन्हें बेचैनी होती है प्रभु, नींद नहीं आती है प्रभु, इन सारी समस्याओं को हम कहते हैं जाओ इन्हें छोड़कर इसी वक्त प्रभु ये निश्चिंत होकर प्रभु बिल्कुल प्रभु शांत होकर प्रभु ये सोने पाए परमेश्वर, कोई भी बात प्रभु इन्हें डिस्टर्ब ना करे परमेश्वर पिता, ताकि कल का दिन प्रभु जब ये उठे पिता पहला धन्यवाद और आदर आपको दे सके प्रभु, क्योंकि जब हम तेरी नजदीकी में होते हैं तो हम उस चैन, उस विश्राम को, उस आराम को, उस चंगाई को, उस सफलता को, उन, उन छुटकारों को प्रभु तुझ में रहकर पाते हैं। और आज प्रभु तेरे लोग प्रभु, प्रभु तुझ में रहकर उन्होंने छुटकारा पाया है। जिस प्रकार इजराइलियों ने प्रभु मिस्र की गुलामी में से छुटकारा पाया, उसी प्रकार परमेश्वर प्रभु आपके लोग भी प्रभु दुष्ट के बंधनों से, कर्जे से, रॉन्ग रिलेशनशिप से, बुरी लतों से, हर प्रकार के एडिक्शन से, हर प्रकार की गलत संगति से वो छुटकारा पाए और आप निकालने की सामर्थ्य रखते हैं प्रभु यीशु के नाम से। ये भाई बहन, इनके बच्चे, इनके लोग जिनके लिए प्रार्थना कर रहे हैं, वो निकले उन सारी गलत बातों से। हम आज्ञा देते हैं इनके लाइफ को चेंज करें, परिवर्तित करें, ताकि इनका लाइफ दूसरों के लिए एक एग्जाम्पल बन पाए प्रभु आप में रहकर खुदावंद यीशु मसीह। Thank you father, धन्यवाद कि आप इन्हें आशीषित करने जा रहे हैं प्रभु, आप इनको सफल करने जा रहे हैं, इनके कामों को सफल करने जा रहे हैं, इनके बच्चों के लाइफ में बड़े-बड़े कार्यों को करने जा रहे हैं, हर एक के रुके हुए कामों को आप बनाने जा रहे हैं, हर एक के हाथ के कामों पर आप सामर्थ्य दे रहे हैं प्रभु। और पिता जितने लोग बेरोजगार हैं उन्हें आपने रोजगार दिया, जिनके पास संतान नहीं, घर नहीं, जो भी इनकी प्रभु पर्सनल जरूरतें हैं वो सब आपकी महिमा में धन से पूरी हो, इनकी कमाई पर बरकत दे। जितने लोग सेवा कार्यों में शामिल होते हैं उन्हें आशीष दे, जिन्होंने बोया है उन्हें और फलवंत करे प्रभु, प्रॉस्पेरिटी को अपने जीवन में देखें और उनके पास हर एक भली वस्तु पाई जाए परमेश्वर। जितनों ने आज की शाम में मेरे पिता प्रेयर सेंटर में प्रभु अपने निवेदनों को भेजा, प्रभु यूट्यूब कमेंट्स में अपनी प्रार्थना विनतियों को भेजा, Instagram, फेसबुक, टेलीग्राम के माध्यम से, WhatsApp के माध्यम से अपनी विनतियों को भेजा है प्रभु, एक एक भाई बहन के लिए इस समय प्रार्थना करते खुदा, उनकी समस्याएं जिससे वो जूझ रहे हैं, निराश है, हताश है, वो यीशु के नाम से आजाद होने पाए, यीशु के नाम से छुटकारा पाए। और प्रभु आप इनके आंसुओं को पोंछे, आप इनके दुखों को आनंद में बदलें, आप इनकी परिस्थितियों से छुटकारा दे, आप इन्हें कंप्लीट डिलीवरेंस दे, आप इन्हें हर प्रकार के धोखे, कर्जे, हर प्रकार के फ्रॉड बातों से, फ्रॉड लोगों से छुटकारा दें प्रभु। धन्यवाद, आपने ऐसा ही किया, हमारी प्रार्थनाओं को सुना, उत्तर हाँ और आमीन में दिया प्रभु, धन्यवाद करते हैं। यीशु के नाम से विनती को मांग लेते हैं, सुने और ग्रहण करें। आमीन, आमीन और आमीन।